आप सबका स्वागत करता हूं ईवीएस की एक और वीडियो में। आज की इस वीडियो में भी हम ईवीएस के क्वेश्चन करेंगे। दस क्वेश्चन आएंगे लगातार आप लोगों के सामने और ये सारे क्वेश्चंस टेट एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, चाहे आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हो, चाहे सी टेट की, चाहे एमपी टेट की। तो जो भी स्टूडेंट मुझसे ये पूछे सर ये वीडियो किसके लिए है, तो ये हर राज्य के टेट एग्जाम के लिए है। तो सबसे पहले तो आप रिलैक्स हो जाएं और इन दस के दस क्वेश्चंस को देखें। चलिए, उससे पहले दोस्त हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉइड एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल नहीं की है तो कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट जो है इंस्टॉल कर चुके हैं। और फ़ायदा ये होता है दोस्त इंस्टॉल करने का बैक टू स्कूल एप्लीकेशन को कि जो आप लोगों को चीज़ें मिलती हैं, जो आप लोगों को दोस्त चीज़ें मिलती हैं वो बेस्ट क्वालिटी की होती हैं। और ख़ास करके सीटेट के एग्ज़ाम के लिए, और अब तो हमने सुपर टेट के एग्ज़ाम के लिए भी चीज़ें डाल दी हैं आपकी बैक टू स्कूल की ऐप पर। तो आपको करना क्या है, आपको करना सिर्फ इतना है कि जल्दी से आपको ऐप को इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन ले लेना है, क्योंकि 90% से ज़्यादा जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे वो आएंगे आपकी बैक टू स्कूल की एंड्रॉइड एप्लीकेशन के अंदर से ही, क्योंकि हमने बाइलिंगुअल चीज़ें इसके अंदर डाल रखी हैं और वो चीज़ें जो डायरेक्ट आपके एग्जाम को इफेक्ट करती हैं। तो ज़रूर सब्सक्रिप्शन लीजिएगा, जैसे आपके बाकी साथियों ने लिया है। संजय कुमार, नरेश कुमार, नीलोफर आयशा, करिश्मा चौहान, नीलम कुमारी और अभिलाषा कश्यप, इन सभी ने कल सब्सक्रिप्शन लिया। आप भी लीजिए ताकि आप अपनी तैयारी में पीछे ना छूटें। तो चलिए दस क्वेश्चन लगातार हम करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बच्चे के परिवार बच्चे के किस डोमेन को प्रभावित करता है, बताइए। देखिए विकास के अलग अलग डोमेन होते हैं, आपको पता है विकास के तीन डोमेन होते हैं। पहला होता है आपका फिजिकल, सेकंड डोमेन होता है इफेक्टिव, और तीसरा जो डोमेन होता है दोस्त वो होता है कॉग्निटिव। तो जो फैमिली होती है दोस्त वो फिजिकल, इफेक्टिव और कॉग्निटिव तीनों प्रकार के विकास को प्रभावित करती है। तो चाहे आप यहाँ पर भौतिक का नाम लिखें, अब देखिए इफेक्टिव डेवलपमेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो ये जितने भी तरीके के डेवलपमेंट है वो इन तीन डेवलपमेंट के एरियाज के अंदर ही आ जाएंगे। तो भौतिक का मतलब होता है फिजिकल, सामाजिक का मतलब होता है सोशल, इमोशनल, तो तीनों तरीके के उपरोक्त सभी आंसर आएगा। ओवरऑल डेवलपमेंट करते हैं परिवार बच्चों का, उपरोक्त सभी। चलो सेकंड क्वेश्चन देखें।
सेकंड है, निम्नलिखित में से परिवार से क्या लाभ है? What are the advantages of family? माता पिता और बच्चों के लिए एक मजबूत भावनात्मक बंधन बनाना, creating strong emotional bond between parent and children, बिल्कुल ठीक है पहले वाला। स्कूलों में बेहतर प्रदर्शन, क्योंकि माता पिता के साथ संवाद करने में समय बिताने वाले बच्चे बेहतर ग्रेड प्राप्त करते हैं। Superior performances in school, as children who spend time in communicating with the parents get to get better grades. It makes child a selfish individual, यह बच्चे को स्वार्थी व्यक्ति बनाता है। देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं कि स्कूलों में बेहतर प्रदर्शन, क्योंकि माता पिता के साथ संवाद करने में समय बिताने वाले बच्चे बेहतर ग्रेड प्राप्त करते हैं। ये ज़रूरी तो नहीं है, कई लोग बोलेंगे दोनों ए और बी, लेकिन मुझे लग रहा है ऑप्शन नंबर ए। लेकिन आप क्या सोच रही है मुझे बताइएगा, क्योंकि कई जगह पर मैंने आंसर ए और बी भी देखा है, लेकिन ये ज़रूरी तो नहीं है ना कि जो अपने माता पिता के साथ बात करेंगे वो पेपर में भी अच्छे नंबर लें। फिर तो पूरी, पूरा टाइम ही पढ़ाई की बजाय अपने माता पिता से बात करने में लगा दो आप, जिससे नंबर आपके अच्छे आ जाएं। लेकिन फिर भी इसका आंसर आप दीजिएगा, ठीक है। चलिए, परंपरा से अलग होकर बढ़ती आबादी और मुद्रास्फीति से किसमें वृद्धि हुई है? चलिए जी, हम्म, पहला कार्यकारी कर्मचारी छात्रावास, working employee hostel, joint family system, nuclear family system, old age home. परंपरा से अलग होकर बढ़ती आबादी और मुद्रास्फीति से किसमें वृद्धि हुई है? A break away from tradition, the rising population and inflation has given rise to nuclear family, एकल परिवार, क्योंकि एक परिवार में ज़्यादा अगर लोग होंगे तो उनका भरण पोषण जो है इस टाइम पर मुश्किल हो जाएगा। इससे एकल परिवार व्यवस्था की वृद्धि हुई है, क्योंकि आजकल के समाज में एक छोटे परिवार में केवल माता पिता और उनके बच्चों को शामिल किया जाता है, आपको पता है। और एक परिवार के रूप में आप अपने रिश्तेदारों से दूर होते हैं। और ये एकल माता पिता परिवार वाले बड़े विस्तृत परिवार और दो से अधिक माता पिता वाले परिवारों से बिल्कुल अपोजिट है ये, क्योंकि इसमें कम आदमी, कम खर्चा और आसानी से रह सकते हैं आप। तो आंसर सी आएगा यहाँ पर। निम्नलिखित में से किसने परिवार के कार्यों को दो रूपों में विभाजित किया है? बताओ आंसर क्या होगा। देखिए मैकलवर, क्योंकि मैकलवर ने परिवार के कार्यों को दो रूप से विभाजित किया। इन्होंने कहा कि परिवार के दो काम होते हैं, ठीक है। पहला है परिवार के जो कार्य है ना, पहला तो है वो कार्य जो इंपॉर्टेंट है और दूसरे वो कार्य जो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
जैसे कि आवश्यक कार्य है बच्चे पैदा करना, उनका पालन पोषण करना, घर का निर्माण करना, परिवार जरूरी कार्य करना, और not important X Y Z बाकी चीज़ रह गई आपकी। जिसे इंपॉर्टेंट को कहा है इसने ज़रूरी और नॉट इम्पोर्टेंट को गैर ज़रूरी, परिवार के काम, दो तरीके की कैटेगरी में डिवाइड किया। खेलना बच्चों का कार्य है, ये मारिया मोंटेसरी ने कहा था। किसने? मारिया मोंटेसरी। और देखिए मारिया मोंटेसरी जो है ना, वो स्पेशल चाइल्ड के पढ़ाने में, जो स्पेशल चाइल्ड थे, स्पेशल चिल्ड्रन थे, उनकी टीचर थी। और मारिया मोंटेसरी इंद्रियों के प्रशिक्षण के ऊपर जो है, ये छोटी की मात्रा आएगी, यानी कि सेंसेस की ट्रेनिंग के ऊपर ज़्यादा जोर देती थी। ये भी कई बार आया है कि कौन से ऐसे मनोवैज्ञानिक था, शिक्षा शास्त्री था जो ज़्यादा जोर देता था बच्चों की इंद्रियों के प्रशिक्षण पर, तो तब भी मारिया मोंटेसरी उस टाइम पर आप आंसर देंगे। अगला क्वेश्चन है, इग्लू का उपयोग ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने के लिए किया जाता है क्योंकि वे किस चीज़ के बने हुए होते हैं, बताइए। देखिए जो इग्लू होते हैं वो जनरली बर्फ से ही बनते हैं, बर्फ से ही बनते हैं, लेकिन वो आपकी हीट को क्या करते हैं, बाहर नहीं जाने देते हैं। बर्फ के खंड से जो ऊष्मारोधी होते हैं, यानी कि igloos are used for living in polar areas as they are made of snow blocks that are insulator of heat. ऊष्मारोधी insulator, जो गर्मी को बाहर ना जाने दे। ये मान लीजिए इग्लू बना दिया मैंने, तो इग्लू की ये जो दीवार है इससे बाहर ऊष्मा नहीं जाएगी, इसके अंदर रहेगी आपकी गर्मी और उसके बाहर रहेगी आपकी सर्दी। ठीक है, तो आंसर यहां पर डी आएगा। ठीक है, snow blocks which are insulator of heat. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षियों की दी गई सूची में उन पक्षियों की प्रजातियों की पहचान करें जिसमें नर अपनी मादा के लिए घोंसला बनाता है। वेरी स्वीट, नर अपनी मादा के लिए घोंसला बनाएगा। वीवर बर्ड है ऐसा, याद रखना, वीवर बर्ड, वो अपनी मिसेस के लिए खुद जो है घोंसला बनाता है, ये इनके अंदर खास बात होती है। ठीक है, और ये ट्री के ऊपर ही नेस्ट बनाते हैं। और याद रखना आपको कि मेल बर्ड जो होता है वो घर बनाता है, और दूसरे केसों में आपने देखा होगा, दूसरे केसों में चाहे टेलर बर्ड हो, चाहे बारबेट हो, चाहे कॉपर स्मिथ हो, इसमें दोनों मिलकर घर बनाते हैं, लेकिन वीवर बर्ड में सिर्फ नर, मादा सिर्फ अंडे देगी, घर नर बनाएगा। कोवा डैश को छोड़कर अपना घोंसला बनाने के लिए निम्नलिखित चीजों का उपयोग करता है, जड़, लकड़ी, तार, घास। आंसर बताइए। देखिए कौवे की अगर मैं बात करूं तो ट्रीज के ऊपर ये अपना जो है घोंसला बनाते हैं ऊंचाई पर, ठीक है, और ये लकड़ी, तार, घास सब का प्रयोग करते हैं, लेकिन जड़ का प्रयोग नहीं करता, ठीक है, जड़ का प्रयोग नहीं करता। जड़ मतलब रूट, रूट का प्रयोग बिल्कुल नहीं होता इसका घोंसला बनाने में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। मानव बस्तियों का विस्तार होता है जब, ह्यूमन सेटलमेंट एक्सपेंड्स व्हेन, व्यापार विकसित हो, ट्रेड इज डेवलप्ड, यस। वाणिज्य विकसित हो, कॉमर्स इज डेवलप्ड। कॉमर्स, वाणिज्य का मतलब क्या होता है? कॉमर्स, और व्यापार का मतलब होता है ट्रेड। विनिर्माण विकसित होता है, manufacturing is developed, M A N U F A C T U R I N G, manufacturing is developed. तो चाहे ट्रेड बढ़े, चाहे कॉमर्स बढ़े, चाहे मैन्युफैक्चरिंग बढ़े एक देश के अंदर, तो मानव बस्तियों का विकास होगा, मानव का विकास होगा। तो आंसर हो जाएगा यहां पर डी, ऑल ऑफ दीज। क्या आ जाएगा? All of these. चलिए next question, maloka is a type of, maloka किसका प्रकार है? अगला क्वेश्चन है ये आपका और बहुत जबरदस्त है दोस्त, इस वीडियो को सबके सब लाइक करना जो देखो। मलोका डैश का एक प्रकार बताओ किसका? खाद्य पदार्थ, जानवर, पक्षी या घर। देखिए मलोका अमेजन के मूल निवासियों, विशेष रूप से कोलंबिया और ब्राजील में यूज किए जाने वाले पैतृक लंबे घर हैं, याद रखना आप। और प्रत्येक समुदाय के पास अपनी एक अनूठी विशेषताओं वाला एक घर होता है जिसे मलोक कहा जाता है। और एक मलोका में कई परिवार साथ रहते हैं जो अलग-अलग लंबे घर में बांटे गए अलग-अलग रूम्स के अंदर रहते हैं। तो मलोका एक प्रकार का घर है और ये कहाँ का है? अमेजन, आपको याद रखना है। या फिर आप कहें कोलंबिया और ब्राजील।
ये भी बोल सकते हैं। तो दोस्त आज की इस वीडियो में आपने क्या किया, आज की इस वीडियो में आपने मेरे साथ मिलकर 10 सबसे खतरनाक क्वेश्चंस किए। अच्छे क्वेश्चंस थे, आपको मज़ा आया होगा ये क्वेश्चंस करते हुए, मुझे भी मज़ा आया आप लोगों से क्वेश्चंस डिस्कस करते हुए। बस इतना आप लोगों से कहना है, बैक टू स्कूल की एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो, ये जो आपने देख ली है, 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट फ़ायदा उठा रहे हैं, पीछे नहीं रहना है आपको। सब्सक्रिप्शन लीजिए, एग्जाम क्लियर कीजिए, सीधी सिंपल बात। 6 लोग सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं कल, आप पीछे नहीं रहना है आपको, जल्दी लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आप लोगों से मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते जरूर रहना है। टेक केयर दोस्तों, लाइक करके इस वीडियो को, नेक्स्ट वीडियो का वेट करें, जल्दी जल्दी आपके लिए वीडियोज आएंगी।